नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel exam Guru tips and tricks में। दोस्तों, अगर जो आप रेलवे परीक्षा की तैयारी करने के लिए सोच रहे हो, अगर जो आपने 2018 में भी फॉर्म नहीं डाला, 2019 में फॉर्म नहीं डाला, आगे आप सोच रहे हो कि रेलवे की वैकेंसी में आपको जॉब चाहिए, तो आपके लिए यहाँ पे बहुत सारे मौके आने वाले हैं, इन्हीं के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, शुरू से अंत तक देखिएगा। हम बात करेंगे क्या रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसी आगे आने वाली है, या एएलपी टेक्नीशियन की वैकेंसी आगे आने वाली है, या आरआरबी जेई की वैकेंसी आने वाली है। देखो, हर एक वैकेंसी का अपना एक महत्व है, क्योंकि हर एक वैकेंसी के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन निर्धारित किया गया है। लेकिन एक बात वीडियो शुरू करने से बताना पहले बताना चाहता हूं कि आपको पता है कि रेलवे ग्रुप डी में दसवीं पास के लिए क्वालिफिकेशन रखा गया था, जिसे अब परिवर्तित कर दिया गया है। यानी कि अगर जो आप रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसी में आना चाहते हो तो दसवीं पास के हालांकि वैकेंसी रहेगी कुछ ना कुछ, ठीक है, लेकिन मैक्सिमम जो वैकेंसियां होंगी वो आईटीआई और अप्रेंटिसशिप के लिए होंगी, ठीक है। तो मैं आपसे चाहूंगा तो जितनी जल्दी हो सके, अभी देखो आईटीआई के एडमिशन चल भी रहे होंगे कॉलेजों में, तो अपने आसपास कोई दिक्कत नहीं, आप गवर्नमेंट से करो या प्राइवेट से करो, आईटीआई का फॉर्म डाल के आप कर सकते हो। आईटीआई में इतनी सारी चीज़ों के आसपास आपके कॉलेज भी देखने को मिल जाते हैं, तो घर बैठे आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सिर्फ सर्टिफिकेट से मतलब है आपको नौकरी के लिए। तो अगर जो आपको ये पहला मौका होगा जब आईटीआई के साथ आपकी भर्ती की जाएगी, तो आईटीआई करने के बाद बहुत सारे बच्चे इधर उधर जॉब करने चले जाते हैं, तो कुछ ही बच्चे होते हैं जो लोको पायलट की तैयारी करते हैं, इधर उधर तैयारी करते हैं, ठीक है। तो आईटीआई अगर जो आप कर लेते हो तो आपके पास पहला ऑप्शन होगा, एक तो आप ग्रुप डी की वैकेंसी में लगभग सत्तर अस्सी परसेंट वैकेंसी में फाइट कर सकते हो। पहली बात, संख्या बच्चों की बहुत कम हो जाएगी, जो एक करोड़ पंद्रह लाख फॉर्म भरे गए हैं वो संख्या लगभग लगभग आधी से भी कम हो जाएगी। तो अगर जो एक लाख वैकेंसी आती है, आप सोचो कितना कम कंपटीशन रहेगा आपके लिए, यहाँ पे चांस बढ़ जाते हैं ग्रुप डी में जॉब के लिए। इसके अलावा एएलपी यानी कि लोको पायलट एंड टेक्नीशियन के लिए भी अगर जो आता है तो उसमें भी आपका आईटीआई काम आ जाएगा, यानी कि दो वैकेंसी के लिए आप फाइट कर सकते हो। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके आईटीआई आप कर लो, ठीक है। चलिए आइए हम बात कर लेते हैं आगे की वैकेंसी आने वाली है नहीं। आपको पता है कि लास्ट अगर जो हम बात करें, एनटीपीसी 2016 में आया था, उसके बाद 2018-19 में आया एनटीपीसी, और 2018 में आपका ग्रुप डी का बासठ हजार वैकेंसी आया था। उसके बाद 2019 में ठीक एक साल बाद आपका आया, क्या आया आपका एक, एक लाख तीन हजार पदों पे भर्ती। यानी कि अगर जो हम इन गैप देखें तो एएलपी की वैकेंसी हो उसमें भी उसको हम देखें लगभग चार साल का गैप हो चुका है। ग्रुप डी की बात करें तीन साढ़े तीन साल का गैप हो चुका है, भले ही वैकेंसी क्लियर ना हुई हो, लेकिन एनटीपीसी की बात करें तीन साढ़े तीन साल का गैप हो चुका है, ठीक है। तो संभावना कितनी बनती है इसके बारे में बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले अभी कुछ दिन पहले रेल मंत्री से सवाल पूछा गया था लोकसभा में कि रेलवे की जो वैकेंसीज हैं, खाली सीटें हैं, उन पदों को भरने का क्या प्रोसेस है, कैसे चलेगा। तो उन्होंने कहा हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने के 10 लाख जो नौकरियों का है उसमें सबसे बड़ा योगदान रेलवे का रहने वाला है।
उन्होंने ये कहा कि रेलवे इतनी नौकरियाँ दे चुका है और लगभग साढ़े तीन लाख वैकेंसी और खाली है, जिसमें जिसमें एक लाख तीन हज़ार सात सौ उनहत्तर ग्रुप डी के पदों पे भर्ती चल रही है एनटीपीसी में पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पदों पे भर्ती चल रही है, यानी कि कुल एक लाख चालीस हज़ार पदों पे भर्तियाँ चल रही हैं। ये तो आप सबको पता है, इसमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं, लगभग साढ़े तीन साल हो चुके हैं इसको भरे हुए। और अगर जो मैं कहूँ कि ये कब तक चलने की संभावना है, देखो इतना जल्दी तो होने वाला नहीं है, एनटीपीसी की चीज़ें प्रोसेस पे चल रही हैं, ठीक है। तो मुझे जहाँ तक लगता है कि आपका ये दो 2022 है, ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। 2022 की बात करें, अक्टूबर, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी कि 2022 की बात करें, 2022 खत्म होके 2023 आपका फरवरी मार्च तक, फरवरी या मार्च तक अगर जो रेलवे ने जल्दबाजी की तो ये ग्रुप डी और एनटीपीसी दोनों क्लियर हो जाएगा, यानी कि कहीं ना कहीं बच्चों को ज्वाइनिंग मिल जाएगा, ठीक है, या ट्रेनिंग के लिए जो भी चीजें होती है वो भेज दिया जाएगा। 2023 फरवरी मार्च तक ये सारे प्रोसेस हो सकती हैं। तो सबसे बड़ा कारण क्या है नई वैकेंसी आने का? तो सबसे बड़ा कारण एक ही है, एक बात ध्यान रखिएगा, आपको पिछली बार भी याद होगा, चुनाव आया था, इसी चक्कर में जल्दीबाजी करके एक लाख तीन हजार की वैकेंसी आपको दे दी गई थी, हालाँकि सीटें भी खाली थी। तो यहाँ पे सबसे बड़ा जो कारण है आपका वैकेंसी आने का वो है चुनाव, इलेक्शन। आपको भी पता है 2024 में आपका इलेक्शन है, लोकसभा चुनाव कब है? 2024 में, ठीक है, लोकसभा चुनाव कब है? 2024 में। और सरकार चाहेगी कहीं ना कहीं 2023 में इसको खत्म करके 2023 एंड तक, 2023 एंड तक या 2024 स्टार्टिंग तक आपकी रेलवे की नई वैकेंसी आ जाए, ठीक है। तो लगभग लगभग डेढ़ लाख पद, डेढ़ लाख से ज्यादा पद और खाली है। तो इन पदों में बात करें, सबसे ज्यादा की बात करें, संभावना किसकी है, कौन सी वैकेंसी आने की संभावना सबसे ज्यादा का जो हम बात करें, सबसे ज्यादा की बात करें तो यहाँ पे लगभग डेढ़ लाख पद खाली है। इसमें सबसे ज्यादा जो संभावना है, ग्रुप डी थोड़ा लेट हो सकता है, लेकिन सबसे ज्यादा जो संभावना है एएलपी एंड टेक्नीशियन की वैकेंसी सबसे ज्यादा रिलीज की जा सकती है। लगभग यहाँ पे पैंतीस हजार से ज्यादा पद, पैंतीस हजार से ज्यादा प्लस यहाँ पे एएलपी एंड टेक्नीशियन की वैकेंसी आने की संभावना दिखाई दे रही है। तो एएलपी एंड टेक्नीशियन की बात करें, यहाँ पे ट्वेल्थ पास अगर जो मैथमेटिक्स पीसीएम सब्जेक्ट है तो टेक्नीशियन के लिए आप एलिजिबल हो। अगर जो आपने डिप्लोमा या आईटीआई किया है तो आप एएलपी यानी कि लोको पायलट के लिए आप एलिजिबल हो। आपने देखा होगा एएलपी लोको पायलट के लिए पिछली बार कितना कम कोटा में आपका सीबीटी वन निकल गया था और उसके बाद सीबीटी टू आया। सीबीटी टू में हालाँकि कुछ बच्चे जो टेक्निकल वाले सब्जेक्ट है उसमें फंसे थे, लेकिन आराम से हो जाएगा। तो यानी कि इन सब की तैयारी करनी है तो आपको अभी से पढ़ाई करना स्टार्ट कर देना होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद रेलवे जेई की वैकेंसी आने की संभावना है। जेई में बात करें, इसमें डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, डिप्लोमा वाले आईटीआई डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद ग्रुप डी आने की संभावना है। ग्रुप डी के बाद एक बात याद रखिएगा, इसमें ऐसा नहीं आएगा कि दसवीं पास, ठीक है, अगली बार भी आया था दसवीं पास के साथ आईटीआई अप्रेंटिस बोल दिया था, लेकिन वहां पे बच्चों ने बवाल काटा। उसके बाद रेलवे ने संशोधित करके नया notification निकाला जिसमें कहा इसको रिमूव कर लिया कि भाई दसवीं पास वाले ही एलिजिबल हैं। तो याद रखिएगा, आप सभी से मैं फिर फिर से बोलना चाहता हूँ कि जो आप रेलवे के जॉब करने के इच्छुक है <coughs> तो आपके पास आगे के लिए कोई ना कोई टेक्निकल डिग्री होना ज़रूरी है। आपके पास जो भी आसपास हैं, अगर जो रेलवे के जॉब करना चाहते हैं तो उनसे भी बताइए, कहीं ना कहीं से आप आईटीआई कर लीजिए। आईटीआई कर ले, कर ही रहोगे तो बहुत सारा बेनिफिट रहेगा रेलवे के जॉब में। यानी कि संभावना की बात करें, इसमें सबसे ज़्यादा संभावना एएलपी टेक्नीशियन की, रेलवे जेई की और ग्रुप डी की। मुझे लग रहा है जो कि ग्रुप डी की लगभग पचास साठ हज़ार वैकेंसी, पचास हज़ार प्लस वैकेंसी रिलीज़ कर दी जाएगी 2024 से पहले 2024 से पहले, क्योंकि 2024 में इलेक्शन है। तो इसमें बेनिफिट क्या होगा? बेनिफिट होगा सिर्फ़ आपका, लेकिन बेनिफिट तभी होगा जब आप रहोगे रेडी, जब आप रहोगे तैयार। तो यानी कि कुछ भी हो, तैयारी आपको अभी से करनी होगी, कमर आपको अभी से कसनी होगी रेलवे के जॉब के लिए, क्योंकि समय तेज़ी से बढ़ रहा है और समय जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे कॉम्पिटिशन भी बढ़ता जाएगा। हो सकता है कि ग्रुप डी में भी दो एग्ज़ाम कराया जा सके, हो सकता है, संभावित है, हो सकता है। और अभी भी रेल, मैं बता दूँ अपने तरफ़ से, ये रेलवे की कोई ऑफिशियल नोटिस नहीं आई है। ये रेलवे की तरफ़ से जो बयानबाजी की गई थी और पिछली बार रेलवे मंत्री की तरफ़ से जो बयानबाजी की गई थी उसके हिसाब से बताया जा रहा है और पिछले साल जो इलेक्शन से पहले हुआ था उस हिसाब से बताया जा रहा है, ठीक है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा और कोई भी डाउट हो आपको किसी वैकेंसी से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर जो आप रेलवे एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, करने की सोच रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। चलिए मिलते हैं क्लास में, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।